Hello students, welcome to EduHap. मैं हूं शुभम गुप्ता और आज हम एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। क्या आपके एग्जाम्स जो है इस बार टर्म वाइज हो सकते हैं? आपको याद होगा 2020 में एक NEW EDUCATION POLICY आई थी, NEP, NEP, कई लोग नेप इसको कह रहे थे। NEW EDUCATION POLICY जब 2020 में आई थी तभी हमने हम काफी चीजें सुन रहे थे कि ये चेंजेस होंगे, वो चेंजेस होंगे, स्टूडेंट्स अपने हिसाब से सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। और ये जो NEW EDUCATION POLICY है इसी के मद्देनजर, इसी को ध्यान में रखते हुए एनसीईआरटी ने, यहां पे आप एनसीईआरटी का लोगो देख सकते हैं, ठीक है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क निकाला था फॉर स्कूल एजुकेशन 2023 इस साल के लिए। तो इस नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में क्या है और ये आपको किस तरीके से इफेक्ट करेगा, याद रखिए एक cbse अपडेट की वीडियो मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुका हूं, ठीक है, हमारे चैनल पे। वहां पे हमने क्या देखा था, वहां हमने देखा था कि कैसे जो वेटेज है वो थोड़ा सा उन्होंने बढ़ा दिया है cbse ने, कि अगर लास्ट ईयर वो 30% एमसीक्यू और कॉम्पिटेंसी पूछते थे तो इस साल 40% पूछेंगे। लास्ट ईयर थ्योरी पार्ट अगर मानो 30 पूछते थे, इस साल 20 पूछेंगे। तो वो जो चीजें थी वो हमने डिस्कस की थी। लेकिन देखिए, मैं हाल ही में बहुत सारे न्यूज आर्टिकल्स देख रहा था, मैं आपको दिखाता हूं कुछ। ये द हिंदू का आर्टिकल है, काफी ज्यादा फेमस अखबार है, ये आपको नहीं पता, सबसे महंगा अखबार भी आप कह सकते हैं, मुझे याद है शायद 10 रुपए का एक पेपर आता है। Government release pre draft of national curriculum framework for schools, seeks feedback. देखिए, फिलहाल मैं आपको इस वीडियो को शुरू करने से पहले ही बता दूं, ये जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आया भी है, कोई चिंता की बात नहीं है, कुछ आपको डरना नहीं है, कोई मेजर चेंजेस नहीं हुए हैं। cbse के अनुसार जो जो चेंजेस उन्होंने प्रपोज किए हैं, ठीक है, नेशनल NEW EDUCATION POLICY, देखिए एक तो है आपकी NEW EDUCATION POLICY जो 2020 में आई थी, इस पॉलिसी के अंडर ही इन्होंने एक नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जिसको एनसीएफ, एनसीएफ कहा जाता है, जैसे NEW EDUCATION POLICY को एन, NEP कहा जाता है, वैसे नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क को एनसीएफ कहा जाता है। तो NEW EDUCATION POLICY के अंडर ही ये नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क लाया गया है जो आपको इफेक्ट कर सकता है, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूं। बहुत सारे आर्टिकल से इसी साल लॉन्च हुआ है, ये भी मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा पुराना आर्टिकल नहीं है, अप्रैल महीने में ये आर्टिकल आया था, ये द हिंदू का आर्टिकल है। Times of India, NCF 2023, no exam for classes up to 2, यानी कि सेकंड क्लास तक कोई एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। Introduction of semester for class 12। देखिए, अगर आप चाहे किसी भी क्लास के स्टूडेंट हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, ठीक है, ये आपके लिए समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि ये चेंजेस क्या है और ये आपको किस तरीके से अफेक्ट करेंगे। इस साल तो अब तक जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इस साल आपको ये चेंजेस इतना अफेक्ट नहीं करेंगे, पर नेक्स्ट ईयर जरूर ये चेंजेस आपको अफेक्ट करेंगे, ठीक है। तो अब जो होने वाला है उसके बारे में अभी से सचेत हो जाओ। मैं आपको पहले ही बता दूं, कोई चिंता की बात नहीं है, कुछ चेंजेस हुए हैं पर वो आपकी भलाई के लिए हुए हैं। वो स्टूडेंट्स जो NEW EDUCATION POLICY के तहत जो करिकुलम फ्रेमवर्क आया है इसकी छत्र छाया में पढ़ेंगे, वो बेहतरीन बनेंगे, क्योंकि वो वो स्टूडेंट्स होंगे जो कल को मेरे जैसे होंगे जो साइंस पढ़ रहे हैं, physics, chemistry, maths, computer science, Java, C plus plus, लेकिन उसका साथ साथ उनको अगर हिंदी साहित्य में इंटरेस्ट है, फिल्म मेकिंग में इंटरेस्ट है, तो वो अपना कोई बोरिंग सब्जेक्ट निकाल के वो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट से उसको रिप्लेस कर सकते हैं, ताकि उनके ओवरऑल बोर्ड में मार्क्स भी बढ़ेंगे और वो सब्जेक्ट पढ़ने में उन्हें मजा भी आएगा। अरे हाँ या ना? तो ये NEW EDUCATION POLICY, इसके तहत जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है, ये क्या है फ्रेमवर्क? cbse ने कुछ गाइडलाइंस निकाली है, एनसीईआरटी ने भी उसमें साथ दिया है, और उसके तहत वो आपको बता रहे हैं कि भाई ये ये चीजें हैं, इससे उन्होंने अलग-अलग लोगों से फीडबैक मांगा है। इसी में से कुछ चीजें हो सकता है रिजेक्ट हो जाए और मैक्सिमम चीजें इंप्लीमेंट हो जाए। तो क्या है इस नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2023 में जिसके इतना सारा बस जिसकी वजह से क्रिएट हुआ है, है ना? ये देखिए Indian Express NCF 2023 draft, what are the proposed changes for the Indian school system. अगर ये आपको इमीडिएटली अफेक्ट ना भी करे तो इन फ्यूचर जरूर करेंगे, तो ये वीडियो आपके लिए जरूर है, ठीक है। पहले मैं आपको बता देता हूं, ये जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है ये पहले तीन बार एडिट हो चुका है, 1975 में, 1988, 2000 में और 2005 में भी चार बार एडिट हुआ है। अब ये इसका आप कह सकते हैं फिफ्थ एडिट है, ठीक है, जिसमें हमने और कुछ नई चीजें इंट्रोड्यूस की है। ये आप सभी के लिए, सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप जरूर देखिए। It is the fifth iteration. Again new education policy के तहत एक डॉक्यूमेंट, एक फ्रेमवर्क रिलीज किया गया है जिसको नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क कह रहे हैं। उसमें बहुत सारे चेंजेस हैं, उसमें से कुछ चेंजेस हो सकता है रिजेक्ट हो जाए, पर मैक्सिमम चेंजेस इसी में से इंप्लीमेंट हो जाएंगे जो आपको अगले साल से देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। सो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2023 में क्या है वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। Students will be given more flexibility in choosing their own subjects, they can choose their own paths and interest, ठीक है। पहले तो देखो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि इस साल जो नाइन टेंथ के स्टूडेंट स्पेशली देख रहे हैं इस वीडियो को, या इलेवन ट्वेल्थ के भी, इस साल आपके सिलेबस में ये इंप्लीमेंट नहीं होगा। 2023 टू 2024 ये साल का जो बैच है, इस बैच को cbse ने बोला है कि साहब ये हमारा आखिरी बैच है जब हम NEW EDUCATION POLICY की जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है, NEW EDUCATION POLICY को हम इंप्लीमेंट नहीं कर रहे। इस बैच के हिसाब से अलग से सिलेबस निकाला गया है, सोशल साइंस का, साइंस का, जो भी सब्जेक्ट हो, हिंदी का, सबके सिलेबस वीडियोस हमारे चैनल पे अपलोड किए गए हैं। आप अगर इस साल की मैं बात करूं 2023 से 24, आप चाहे कोई भी क्लास में हो, 8वीं में, 9वीं में, 10वीं में, 6वीं में, 12वीं में, आपको कोई असर इसका अभी नहीं देखने के लिए मिलेगा। इस साल cbse ने ये डॉक्यूमेंट, ये फ्रेमवर्क रिलीज किया है NEW EDUCATION POLICY के तहत, और स्कूल से कहा है, अलग-अलग स्कूल से, अलग-अलग संगठनों से कि आप अपना फीडबैक दीजिए, उसके आधार पे हम देखेंगे कि हमें क्या-क्या, हमारे हिसाब से साहब यही चीजें होनी चाहिए। आप फीडबैक कीजिए, डिस्कस कीजिए। 2023 से 24 ये जो एकेडमिक ईयर है, इसमें हम ये चेंजेस इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। इसमें जो हमने जो गाइडलाइंस दी है उसके हिसाब से ही आपका बोर्ड एग्जाम या आपके स्कूल के फाइनल एग्जाम्स होंगे। लेकिन हाँ, अगले साल से फॉर श्योर जो है आप इसका इफेक्ट देखोगे। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अभी से प्रिपेयर हो जाओ कि क्या-क्या आप अगले साल देख सकते हो।
तो देखिए अब ना आपके पास तीन तरीके के आपके जो सब्जेक्ट्स होते हैं ना, सब्जेक्ट मतलब वही मैथ, साइंस, सोशल, इंग्लिश। अब ऐसा नहीं है, आपके सब्जेक्ट भी अब तीन तरीके के सब्जेक्ट हैं। एक हो जाते हैं आपके एसेंशियल सब्जेक्ट, माफ कीजिएगा, हाँ एसेंशियल सब्जेक्ट हो गए। एसेंशियल सब्जेक्ट यानी कि जो आपको पढ़ना ही है, कंपलसरी है। बेसिक मैथ्स आपको पढ़नी है, इंग्लिश आपको पढ़नी है, बेसिक साइंस आपको पढ़नी है, ये आपके कंपलसरी सब्जेक्ट हो गए। चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट यानी कि अब आपको चूज करने के लिए दिया जाएगा। अब देखिए चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट में भी आप कुछ भी नहीं चूज कर सकते कि मेरे को फिल्म डायरेक्शन सीखना है, जो कि बहुत कमाल की बात है। सत्यजीत रे के बाद और कुछ डायरेक्टर्स ही है हमारे पास जो बहुत बेहतरीन है, बाकी सब तो फालतू है। खैर चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट्स में क्या होता है, चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट्स में आपके पास चॉइस होती है, यानी कि वो आप कोई भी ऐसे फिल्म डायरेक्शन <laughs> या फिर जैसे म्यूजिक कंपोजिंग, आप कोई भी सब्जेक्ट नहीं चूज कर सकते। cbse कुछ आपको एरियाज दे देती है, जैसे ये लो ह्यूमैनिटीज, ह्यूमैनिटीज अपने आप में उसमें लॉ आ जाएगा, साइकोलॉजी आ जाएगा, सोशियोलॉजी आ जाएगा, हिस्ट्री हो, हो जाएगा, ज्योग्राफी, पॉल साइंस, बहुत सारी चीजें हो जाएगी। ये जो स्ट्रीम है इसमें से तुम कोई भी वो कुछ एरिया आपको जिसको को करिकुलर एरिया बार बार इस नोटिस में संबोधित करेंगे, को करिकुलर एरिया, को करिकुलर एरिया, तो cbse कुछ कुछ एरियाज आपको दे देगा, उसमें से बीस पच्चीस, बीस पच्चीस सब्जेक्ट होंगे, उन एरियाज में से आप कोई सब्जेक्ट चुन सकते हो। तो चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट का ये मतलब नहीं है कि अपने मन से कुछ भी चुन लो, कुछ आपको एरियाज दे दी जाएंगी, उन एरियाज में जो जो सब्जेक्ट्स है उनमें से आप कोई एक चुन सकते हो। तो एक आपके कंपलसरी या एसेंशियल सब्जेक्ट्स हो गए जो पढ़ना ही है, चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट्स हो गए, एक हो गए आपके वोकेशनल सब्जेक्ट्स। देखिए वोकेशनल शब्द का क्या अर्थ है, आप इस वीडियो को देखने के बाद किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करोगे तो आपको पता होना चाहिए वोकेशनल का मतलब क्या होता है। वोकेशनल का मतलब कोई ऐसा सब्जेक्ट जो प्रैक्टिकल हो, हैंड्स ऑन हो। फॉर एग्जाम्पल, अरे जैसे how to drive a car, <laughs> अरे समझ रहे हो, अब how to drive a car ये इसकी थ्योरी में कैसे पढ़ोगे? तो स्टूडेंट्स कार में लेफ्ट साइड में ये है, राइट साइड में, चलो थोड़ी मोटी मैं समझता हूँ थ्योरी होगी कि ब्रेक है, ब्रेक इस साइड में होता है, एक्सेलरेटर इस साइड में होता है, इतने इतने मॉडल्स की कार है, पर overall how to drive a car is a practical subject. Even engineering is sort of a practical subject, but specially driving car के बारे में बात करते हैं तो ये तो पूरा एप्लीकेशन वाला प्रोसेस है, तो इसमें तो आपको ड्राइविंग आनी ही चाहिए, अरे हाँ या ना। तो how to drive a car बहुत प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो वो प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन सब्जेक्ट जिनको मैं कहता हूं, जो रियल वर्ल्ड में जॉब्स, आपको जॉब्स लेने में हेल्प करेंगे, उनको वोकेशनल ऐसे सब्जेक्ट्स को hands on practical job ready बनाने वाले सब्जेक्ट्स को वोकेशनल सब्जेक्ट्स कहा जाता है। तो ऐसे भी काफी ज्यादा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे। जैसे कहने को तो आप मैथ्स में भी प्रैक्टिकल कर सकते हैं मैथ्स लैब में जाके, पर वो परसेंटेज वेरी करता है। मैथ्स में मैं कहूंगा ट्वेंटी परसेंट प्रैक्टिकल होगा आउट ऑफ हंड्रेड, साइंस में चलो फोर्टी परसेंट होगा, फिफ्टी परसेंट प्रैक्टिकल होगा, बाकी आपको थ्योरी भी पढ़नी पड़ेगी फिजिक्स वगैरह की। लेकिन वोकेशनल सब्जेक्ट्स में ज्यादातर प्रैक्टिकल ही होता है, तो काफी ज्यादा, अब जैसे how to drive a car में एटी परसेंट प्रैक्टिकल ही होगा, ट्वेंटी परसेंट आपको थ्योरी पढ़नी पड़ेगी, कहाँ एक्सेलरेटर होता है और कहाँ पे वही है ना, ब्रेक होते हैं, कहाँ पे इमरजेंसी ब्रेक होता है, है ना, आपने फिल्म्स में देखा होगा गाड़ी एकदम स्पीड में चलाते हैं और एकदम से जब ड्रिफ्ट मारना होता है तो पूरा घुमा के वो उसको उठाते हैं, तो ये जो इमरजेंसी ब्रेक होता है उससे गाड़ी एक ही जगह पे रुक जाती है, पर आप मोमेंटम बना चुके हो तो वहां पे आप एक ड्रिफ्ट मार सकते हो। खैर, तो जब हम इसके बारे में बात करते हैं तो वोकेशनल सब्जेक्ट्स वही सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको hand on, hands on practical subjects हैं। ये तीन तरीके के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने पड़ेंगे। Students will have the option of exiting in grade 10 and will be allowed to re-enter in grade 11th and 12th. ऐसा नहीं है कि आप 10वीं से स्कूल छोड़ के चले गए, ऐसा होता है तो कई बार स्कूल्स बोलते हैं कि नहीं नहीं 10वीं दोबारा करो। आप 10वीं तक जो है आप पढ़ाई करके अगर आपको कहीं जॉब करनी है आप कहीं और जा सकते हो और दोबारा 11th and 12th से कंटिन्यू कर सकते हो। Current practices of science, commerce, arts stream will be replaced by a system allowing courses across streams. आज कैसा होता है, ठीक है, जैसे कि मैंने 10वीं पास की तो 11वीं 12वीं में साहब मेरे पास तीन ही ऑप्शन है, या तो साइंस ले लो या कॉमर्स ले लो या आर्ट्स ले लो। उसमें भी आर्ट्स जो है बहुत सारे स्कूल्स में होता नहीं है, कॉलेजेस में बहुत सारे होता नहीं है, तो साइंस और कॉमर्स में ही लोग लड़ते मरते रहते हैं, उसमें से भी 90% लोग साइंस में जाते हैं। तो इस अप्रोच को बदल दिया जाएगा। मैं चाहूं तो फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ सकता हूं, चाहूं तो मैं ह्यूमैनिटीज का भी हिस्ट्री साइकोलॉजी पढ़ सकता हूं। तो इंटरडिसिप्लिनरी स्ट्रीम्स जो है आपको मिलेंगे इस, अ, NEW EDUCATION POLICY के नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के तहत। मेजर चेंजेस फटाफट मैं आपको बताता हूं जो आप अगले साल से देख सकते हैं। फर्स्ट टू एट स्टैंडर्ड की पहले बात करें, प्राइमरी में अगर आप कोई पेरेंट है, आपका बच्चा ये आपका छोटे भाई बहन देख रहे हैं, तो देखिए सेकंड क्लास तक कोई एग्जाम नहीं होगा, वो कोई भी एग्जाम नहीं है। आप बस आइए, पोएम बोलिए, ओरिएंटेशन आपका रिसाइटेशन वो चेक करेंगे एज पर द फ्रेमवर्क, पर एग्जाम्स कुछ नहीं होंगे। थर्ड क्लास से नए प्रैक्टिकल एग्जाम्स वो लेकर के आएंगे, ठीक है, और अलग-अलग तरीके के नए-नए बच्चों को एनकरेज करने के लिए अलग-अलग ग्रुप्स में बांटा जाएगा, ग्रुप एक्टिविटीज कराई जाएगी ताकि बच्चे ज्यादा अपने आप को ओपन अप कर सके। फर्स्ट टू सेकंड स्टैंडर्ड तक मैं कहूंगा जूनियर केजी और सीनियर केजी भी इसमें आएगा। अप टिल सेकंड स्टैंडर्ड कोई एग्जामिनेशन नहीं है, ये बच्चे बहुत छोटे हैं। उसके बाद से नई-नई प्रैक्टिकल एग्जाम्स जो है धीरे-धीरे इंट्रोड्यूस करेंगे। सेकेंडरी स्टेज ये हो गया आपका प्राइमरी स्टेज। सेकेंडरी स्टेज ये एग्जैक्टली वो जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है उसी का स्क्रीनशॉट लिया गया है। Secondary stage will be divided into two phases. Secondary stage दो फेजेस में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। Broad curricular area, science, social, humanities, जैसा मैंने बताया था ना, शब्द आप बार-बार सुनेंगे, ब्रॉड करिकुलर एरियाज, ठीक है। ब्रॉड करिकुलर एरिया यानी कि क्या, cbse ने एक एरिया दे दिया कि भैया जैसे ह्यूमैनिटीज, इसमें से तुमको जो भी पढ़ना है ना, एक या दो चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट ले लो। तो ह्यूमैनिटीज में क्या होता है, आर्ट मैंने ले लिया, मतलब आर्ट्स ले लिया, साइकोलॉजी मैंने ले लिया। हो सकता है कि वो जो उन्होंने ह्यूमैनिटीज दिया तो तुम कुछ भी नहीं चुन सकते हो, 20-25 नाम उसमें भी तुमको दे दे, पर इस स्ट्रीम से तुम कोई भी एक या दो सब्जेक्ट्स जो है चूज कर सकते हो।
तो सेकेंडरी स्टेज में क्या होगा, ब्रॉड करिकुलर एरियाज जैसे science, social science, humanities will be offered in grade ninth and tenth to enable breadth, learning standards are defined for this phase, ठीक है। Disciplines example history, physics, language within each curricular area will be offered in grade 11th and 12th to enable depth. देखिए वो आपको बस इन शॉर्ट वो आपको क्या बता रहे हैं मैं आपको बता देता हूँ। इन शॉर्ट वो आपको बता रहे हैं, देखिए सेकेंडरी स्टेज में जो आपका प्राइमरी स्टेज हो गया, सेकेंडरी स्टेज में नाइन्थ और टेंथ आता है जिसको सेकेंडरी बोलते हैं, एक हायर सेकेंडरी आता है जिसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ होता है। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ को पहले हम हटा देते हैं, नाइन्थ और टेंथ की बात करते हैं। नाइन्थ और टेंथ में वो क्या बता रहे हैं, design of grade, design of grades ninth and tenth, grade यानी कि क्लास है ना, design of class ninth and tenth, ninth और टेंथ के बच्चों के लिए क्या क्या होगा। देखिए पहली महत्वपूर्ण चीज कि इस आ, एक बार ये इंप्लीमेंट हो जाए तो नाइन्थ और टेंथ को अलग अलग नहीं देखा जाएगा कि बेटा हाँ नौवीं में तुमको इतना ग्रेड, इतना सीजीपीए या इतना परसेंटेज आया तो दसवीं में तुम्हें इतना आएगा, नहीं साहब, अब नौवीं और दसवीं को अलग अलग नहीं, नौवीं और दसवीं को कंबाइन करके देखा जाएगा। अब हो सकता है आप में से कुछ लोग सोच रहे हो सर वो तो अभी भी देखते हैं नाइन्थ के ग्रेड्स तो टेंथ में जुड़ते हैं, उनका बहुत कम परसेंटेज होता है। नाइन्थ के मार्क्स अगर आपके टेंथ के रिपोर्ट कार्ड में आते भी हैं तो उनकी बहुत ज्यादा वैल्यू नहीं है, लेकिन अब वैल्यू होगी क्योंकि नाइन्थ और टेंथ को दो अलग अलग सब्जेक्ट्स की तरह नहीं, as a as a single one है ना, as as a uni subject देखा जाएगा, ठीक है, यूनियन देखा जाएगा नाइन्थ और टेंथ को। To complete grade 10 students will come to complete grade 10 यानी कि दसवीं क्लास अगर आपको पास करनी है, students will complete two essential courses from each of the 8 curricular areas. 16 essential courses आपको करने पड़ेंगे, यानी कि 16 सब्जेक्ट्स बोल रहे हैं। <laughs> अरे समझ रहे हो, थोड़ा बढ़ गया है बेटे सब नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स, पर नाइन्थ एंड टेंथ मिला के वो बोल रहे हैं। तो यानी कि 8 सब्जेक्ट्स आप एटलीस्ट नाइन्थ में पढ़ोगे और आठ, आठ सब्जेक्ट्स एटलीस्ट टेंथ में पढ़ोगे, ठीक है। आठ आठ का जिक्र वो कर रहे हैं, ठीक है। अब अगेन यहाँ पे वो क्या दे देंगे, two essential courses from each of the 8 curricular areas की। जैसे साहब वो क्या करेंगे, आपको एक करिकुलर एरिया दे देंगे। जैसे उन्होंने दे दिया, मानो कोई करिकुलर एरिया अगर मेरे दिमाग में है, जैसे साइंस ले लो, चलो ब्रॉड करिकुलर एरियाज ले लेते हैं, साइंस ले लिया, ठीक है, ह्यूमैनिटीज ले लिया, है ना, फिजिकल एजुकेशन हो गया, ऐसे वो कुछ एरियाज दे देंगे। इन एरियाज में से आप कोई भी दो सब्जेक्ट चुन सकते हो। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया ना, ह्यूमैनिटीज आर्ट्स क्या है, अपने आप में एक बड़ा सा एरिया है, उसमें से आप एक दो सब्जेक्ट, कोई भी दो सब्जेक्ट अपने हिसाब से चुन लो। जैसे आर्ट्स में मेरे को हिस्ट्री पसंद है तो मैं हिस्ट्री चुन लूंगा, और मेरे को ना ह्यूमन ब्रेन पढ़ना पसंद है, या फिर ना मेरे को मेरे को हमेशा ना समाज के बारे में पढ़ना पसंद है, और सिर्फ पसंद से नहीं होता, थोड़ा मैं पढ़ के भी देखूंगा अच्छा लग रहा है या नहीं, उसके बाद चूज करूंगा। सोसाइटी के बारे में मुझे पढ़ना है तो मैं सोशियोलॉजी पढ़ूंगा कि समाज कैसे विकसित हुआ पूरी दुनिया में, तो सोशियोलॉजी में ले लूंगा, एक हिस्ट्री ले लूंगा, एक सोशियोलॉजी ले लूंगा। तो ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम से, ह्यूमैनिटीज कोर्स से आपने क्या किया, दो सब्जेक्ट्स निकाल लिए। तो ऐसे अगर मैं आपको कहूं, आपको अगर 8 कोर्सेज दिए गए हैं और हर से आप दो दो सब्जेक्ट निकाल लेंगे, ये तो eight into two sixteen subjects आप यहां से पढ़ सकते हैं। अगेन अब यहां पे क्लैरिफिकेशन नहीं है कि ये जो आठ जो आपको वो एरियाज देंगे इसमें से आप कोई भी सब्जेक्ट चुन सकते हो क्या? क्योंकि जैसे एक एरिया ले लो साइंस, तो उसमें तो आप कह सकते हो पार्टिकल फिजिक्स और पता नहीं क्या क्या आ गया। मेरा गेस यहाँ पे ये है कि अगर वो आपको आठ एरियाज देते हैं तो भी उसमें वो आपको कुछ सेट ऑफ टॉपिक्स देंगे और उन्हीं सेट ऑफ टॉपिक्स में से आपको कोई एक या दो चीजें जो है सेलेक्ट करनी होगी। तो फिलहाल हमें यही समझ में आ रहा है कि है ना, दो essential course from eight curricular areas, आठ करिकुलर एरियाज में से आठों में से दो दो कोर्स आपको सेलेक्ट करना है। टोटल सिक्सटीन एसेंशियल कोर्सेज, सोलह एसेंशियल सब्जेक्ट्स जो है आपके यहाँ पे होंगे, ठीक है। These either curricular areas humanities, जैसे ह्यूमैनिटीज में क्या क्या होगा, लैंग्वेजेस, ह्यूमैनिटीज का एक सेक्शन दे दिया तो आप कोई भी लैंग्वेज पढ़ सकते हो। आप इंग्लिश लिटरेचर पढ़ो ना, ना to quote from Whitman, O me O life, you know the the powerful place goes on and you may contribute a verse. या अगर आप हिंदी साहित्य पढ़ना चाहते हो, मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्कया कर जो भाग गया, छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूं, क्या ये अच्छा नहीं कि औरों की सुनूं मैं मौन रहूं। <laughs> जयशंकर प्रसाद। तो आप अपने हिसाब से ह्यूमैनिटीज में लैंग्वेजेस आ गए, मैथमेटिक्स और कंप्यूटिंग में, कंप्यूटर्स में आप क्या पढ़ना चाहते हैं, वोकेशनल एजुकेशन में, फिजिकल एजुकेशन में, तो ऐसे वो कुछ आपको आठ अलग अलग स्ट्रीम्स दे देंगे, humanities, science, physical education, arts and education. In her stream में कुछ सेट ऑफ टॉपिक्स होंगे, सब में से दो दो चुन लो और उस हिसाब से आप पढ़ सकते हो। तो याद रखिएगा एट इंटू टू, हर को करिकुलर एरिया में से दो सब्जेक्ट्स चुनेंगे, तो ऐसे सोलह आपके सब्जेक्ट्स हो जाएंगे। अब नाइन्थ एंड टेंथ में क्या होगा, to complete grade ninth and tenth students will complete two essential courses from each of the eight curricular areas. जैसा मैंने बताया आठ करिकुलर एरियाज है तो आठों में से दो दो एसेंशियल कोर्सेज कंप्लीट करोगे, so it will add up to total sixteen courses. Students must clear eight board exams at the end of class tenth, ये भी अब कहा गया है, इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन और आएगी, ठीक है। मेरे ख्याल से आठ आपके मेजर करिकुलर एरियाज है, जैसे कि क्या, जैसे humanities, mathematics, computing, vocational education, physical education, social science, science, ऐसे आठ बड़े बड़े स्ट्रीम्स दे देंगे। आठों में अलग अलग सेट ऑफ टॉपिक्स होंगे, कोई भी दो दो टॉपिक आठों में से चुन लो। अब हो सकता है कि आठ बोर्ड एग्जाम का ये मतलब है कि आठ के आठ को करिकुलर एरियाज के आपको एग्जाम्स देने होंगे, यानी कि हर दो सब्जेक्ट का आपका बोर्ड एग्जाम होगा, ठीक है। तो आठ को करिकुलर एरियाज के हो सकता है आठ बोर्ड एग्जाम्स आपको देने हो। खैर इसके ऊपर cbse और बेहतर और जो केंद्र सरकार है और बेहतर तरीके से क्लैरिफिकेशन देगी। फिलहाल जो फ्रेमवर्क में करिकुलम, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में जो देखने के लिए मिल रहा है कि आठ board exam at the end of grade tenth. अब ये मत समझिए कि एक ही साल में आपको आठ बोर्ड एग्जाम देना है, याद रखिएगा नाइन्थ और टेंथ को कंबाइन समझा जा रहा है, तो चार एग्जाम्स आप इसमें देंगे और चार एग्जाम्स आप इसमें देंगे, ठीक है। लेकिन क्योंकि सब्जेक्ट्स आपके खुद के चुने हुए होंगे, उन्होंने आपको एरिया दी है, आपने बस सब्जेक्ट्स चूज किए हैं उस हिसाब से, तो संभवतः आपके लिए ये इतना कठिन नहीं होगा, ठीक है। And class ninth and tenth will be sort of combined now. तो ये अब तक जो जानकारी है भाई साहब निकल के आ रही है, ठीक है। अब ये किस तरीके से आगे और प्रोसीड करेगा काफी इंटरेस्टिंग होगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो के एंड की तरफ, design for grades eleventh and twelfth. Eleventh and twelfth में क्या क्या होगा <clears throat> देखो, जो 16 चॉइस बेस्ड कोर्सेज थे, जैसे यहाँ पे जो 16 कोर्सेज थे, ये जो सिस्टम था वो यहाँ पर भी होगा। एक इंपॉर्टेंट चीज वो बता रहे हैं कि अब ये सेमेस्टर वाइज हो जाएगा, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास जो है, ठीक है, eleventh and twelfth class semester wise होगा, यानी कि हर साल में 2 सेमेस्टर होते हैं। मान लीजिए कि आप बीटेक इंजीनियरिंग की डिग्री कर रहे हैं, चार, चार साल की आपकी इंजीनियरिंग होती है। अब इंजीनियरिंग की डिग्री भी आप अलग-अलग फील्ड में कर सकते हो, BTech in computer science, mechanical engineering, EXTC, electronics and telecommunication, software engineering. आप कोई भी इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग कर रहे हो, महत्वपूर्ण बात है वो अक्सर 4 साल की होती है, हर साल में 2 सेमेस्टर होते हैं, तो two into four is equal to eight semesters. अब ये सेमेस्टर मतलब क्या होता है कि आपका साल जो है वो आठ आठ, आठ आठ कोर्सेस में बांट दिया गया है और हर सेमेस्टर के बाद आपको एक फाइनल एग्जाम देना पड़ेगा। तो टोटल 8 एग्जाम्स देने के बाद आपको इंजीनियरिंग की डिग्री मिलती है। तो 4 साल में आप 8 सेमेस्टर यानी कि 8 एग्जाम्स देते हो, ठीक है। उसी तरीके से क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ भी जो है सेमेस्टर्स में बांटा जाएगा। इलेवेंथ क्लास में 2 सेमेस्टर्स, ट्वेल्थ क्लास में 2 सेमेस्टर्स, ठीक है, semester 1, semester 2, semester 3, semester 4, semester wise exam होंगे। अब इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ भी कंबाइन होगा नाइन्थ एंड टेंथ की तरह। तो आपको 4 सेमेस्टर्स जो है बैठने होंगे, चारों सेमेस्टर्स में अलग-अलग सब्जेक्ट्स भी होते हैं। देखो अब, अब तक क्या होता है कि जैसे मानो एक बुक दे दी मैंने तुमको इंग्लिश की, मैं बोलूंगा बेटा हाफ ईयरली एग्जाम होगा और एक बोर्ड एग्जाम होगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हाफ ईयरली और बोर्ड में बुक तो सेम है, मैं बोलूंगा हाफ ईयरली में, अ, शुरू के 5 चैप्टर पढ़ना और बोर्ड में आखिरी के 5। यहाँ ऐसा नहीं होता, सेमेस्टर में बुक ही बदल जाएगी। भाई फर्स्ट सेमेस्टर में ये 4 किताबें हैं, हो गया, बुक फेंक दो, मतलब साइड कर दो। सेकेंड सेमेस्टर में दूसरी 4 किताबें आ जाएंगी। तो सब्जेक्ट्स की बुक्स भी चेंज होती रहती है सेमेस्टर में। तो कह रहे हैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में वो 16 की जैसा नाइन टेंथ का सिस्टम था, 16 कोर्सेस, यहाँ पे भी वही होगा, प्लस अब सेमेस्टर वाइज होगा, यानी कि हर साल आपको सेमेस्टर्स देने पड़ेंगे। चॉइस बेस्ड कोर्सेस वो आपको देंगे, जैसे आप हिस्ट्री ले सकते हैं, साइकोलॉजी, लिटरेचर, इंग्लिश, हिंदी दोनों आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। Now even a science student can study Hindi literature as one of his subjects, it is possible. <coughs> माफ कीजिएगा, अब एक साइंस स्टूडेंट भी, विज्ञान का स्टूडेंट भी हिस्ट्री या फिर हिंदी साहित्य, लिटरेचर ऐसे सब्जेक्ट्स अपने चॉइस के हिसाब से पढ़ सकता है, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो आई है वो ये है कि the education ministry officials have stated that the text books aligned with the new NCF, जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जिसमें ये सारे पॉइंट्स हैं, जो नया नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आया उसके हिसाब से टेक्स्ट बुक्स की प्रिंटिंग भी शुरू हो जाएगी to be rolled out from the upcoming year.
तो देखो ये जो साल है आपका एकेडमिक ईयर 2023 से 24, अब तक तो आप सही चल रहे हो, पर अगले साल से इस करिकुलम फ्रेमवर्क के हिसाब से आपकी नई टेक्स्ट बुक्स भी एनसीईआरटी जो है प्रिंट करना साहब शुरू कर देगा, ठीक है। और ये बात मैं अपने एजम्पशन के हिसाब से नहीं, फैक्ट्स के हिसाब से आपको बता रहा हूं। So NCERT will start printing new text books from the upcoming year, ठीक है। और ये नया जो पेडागोजिकल, इस शब्द का मतलब होता है टीचिंग मेथड, ये जो नई पेडागोजी है, ये जो नई टीचिंग मेथोडोलॉजी है, जहां पे हमने, हमने आपको 8 ब्रॉड एरियाज दे दिए, आपने उन ब्रॉड एरियाज के सेट ऑफ सब्जेक्ट्स में से दो दो जो आपको पसंद है चुन लिए। ये जो नई टीचिंग मेथड है, इसके लिए जो नई बुक्स बनेंगी, इसकी प्रिंटिंग अपकमिंग ईयर से cbse स्टार्ट कर देगी, एनसीईआरटी स्टार्ट कर देगी, मेरे कहने का मतलब है, ठीक है। So Education Ministry official stated that the textbooks aligned with the new NCF will be rolled out from the upcoming year. ठीक है। और ये जो आपका सिस्टम था 5+3+3+4, ये जो बहुत कमाल का सिस्टम था, आपको पता होगा, ठीक है। NEW EDUCATION POLICY में इसकी काफी चर्चा हुई थी। एक और महत्वपूर्ण बात, अगर आप 9वीं और 10वीं जो है वो कंबाइंड देखा जाएगा, 11th और 12th में जो है सेमेस्टर वाइज आप अपने एग्जाम्स को देखेंगे, ठीक है। फिलहाल आप इतना ज्यादा घबराइए मत, क्योंकि इस साल तो कोई चेंज देखने के लिए नहीं मिलेगा, लेकिन अगर जो चेंजेस आते भी हैं वो आपकी बेहतरी के लिए हैं, और वाकई क्योंकि सिस्टम नया नया आएगा तो आपको भी काफी मजा आएगा। इसको पॉजिटिव वे में देखना। जो बदलाव जब नए नए स्मार्टफोन्स और नया नया इंटरनेट आया था ना, तो लोगों के पता है क्या राय थी, लोगों को लगता था इंटरनेट पे तो बहुत अच्छी अच्छी बहुत खराब खराब चीजें, लोग बर्बाद हो जाएंगे, इंटरनेट लोगों का बहुत टाइम खाएगा, इंटरनेट तो जंगल की तरह है, कौन अपना समय छोड़ करके इंटरनेट से क्या ही लाभ होगा साहब, क्या ही लाभ होगा किसी को, नहीं होगा। इंटरनेट में तो सिर्फ आपको थ्योरी मिलेगी, आपको लिखा हुआ मिलेगा, प्रैक्टिकल नॉलेज किधर मिलेगा। लेकिन आज आप देख सकते हो एजुकेशन भी एडटेक की तरफ बढ़ गया, इंटरनेट कितना बड़ा रोल प्ले कर गया। तो कोई भी चीज जब मार्केट में नई नई आती है तो हो सकता है लोगों के मन में कुछ नेगेटिव परसेप्शंस आए, एकदम से वक्त बदल दिए, जज्बात बदल दिए, तो उतना आप उस चीजों को मत समझिए। आप बहुत महत्वपूर्ण और बहुत लकी होंगे अगर ये नया national curriculum framework, of course after some minor changes, उसके ऊपर मैं अपडेटेड वीडियो बनाऊंगा, लागू हो जाता है, ताकि आप अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं कि you know मैं पार्टिकल फिजिसिस्ट को भी पढ़ना चाहता हूं और साथ ही साथ मैं है ना बाल गोविंद भगत और राम वृक्ष बेनीपुरी जी जैसे लोगों को भी पढ़ना चाहता हूं, तो आप वो चीजें जो है कर सकते हो स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इसी के साथ फिलहाल मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूं, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप कुछ हद तक एक इंसाइट ले पाए होंगे कि फ्यूचर ऑफ एजुकेशन इंडिया में किस तरीके का होगा। ऐसी और वीडियोस के लिए देखते रहिए eduhap.